हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel technical India SMMK में। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे UP Board के क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ के Result के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आपको बताएंगे UP Board का क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ का Result कब आएगा और UP Board की कॉपियों का मूल्यांकन कितना कंप्लीट हो चुका है और नंबर की फीडिंग कब से स्टार्ट होगी। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा क्योंकि वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर आपने UP Board class tenth और क्लास ट्वेल्थ के एग्जाम्स दिए हैं और आप Result का वेट कर रहे हैं तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग चैनल पे न्यू हैं तो इस रेड आइकन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और इस बेल आइकन को दबा लिए। उससे फायदा ये होगा नेक्स्ट टाइम जब भी हम वीडियोस अपलोड करेंगे तो आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी सबसे पहले। सो फ्रेंड्स, चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, मैं आपको वेबसाइट पर लेके चलता हूं और कंप्लीट डिटेल में बताता हूं कि आपका जो Result है वो कब तक Declare हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको अपना क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेना है और वहां पे सर्च कर लेना है सरकारी रिजल्ट्स ऑफिशियल डॉट कॉम। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, आप लोग वहां से भी जा सकते हैं और डायरेक्ट क्रोम ब्राउजर पर भी सर्च कर सकते हैं सरकारी रिजल्ट्स ऑफिशियल डॉट कॉम। जैसे ही आप इस वेबसाइट पर पहुंचेंगे तो आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा, जहां पर आपको नीचे आ जाना है। आपको सिंपली UP Board Result 2020 पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आप एक न्यू पेज पे पहुंच जाएंगे, जहां पर आपको डेस्कटॉप साइट ओपन कर लेनी है। हम यहां से डेस्कटॉप साइट ओपन कर लेते हैं और उसके बाद आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे आ जाना है। जैसे ही आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आप लोग UP Board से रिलेटेड लेटेस्ट न्यूज़ पढ़ सकेंगे। तो यहाँ पर हम नीचे आ जाते हैं, यहाँ पर आप लोग ये न्यूज़ पढ़ सकते हैं, UP board tenth twelfth result 2020 कॉपियों का मूल्यांकन जल्द होगा पूरा, जून के तीसरे या चौथे सप्ताह में नतीजे। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों ने सही सुना, जो आपका Result है UP Board का क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ का वो जून के तीसरे हफ्ते में Declare कर दिया जाएगा। हम आपको पूरी न्यूज़ पढ़ के सुना देते हैं कि क्या न्यूज़ है। UP Board अब हाई स्कूल और इंटरमीडिएट परीक्षा का परिणाम तैयार करने में लगा हुआ है। बताया जा रहा है कि बोर्ड ने छियानवे फीसदी कॉपियों का मूल्यांकन पूरा कर लिया है। बताया जा रहा है कि ऑरेंज, ग्रीन और रेड जोन में तेजी से कॉपियों का मूल्यांकन हो रहा है। अधिकारियों की माने तो आने वाले कुछ दिनों में कॉपियों का मूल्यांकन पूरा हो सकता है। कॉपियों का मूल्यांकन पूरा होने के बाद अंकों को चढ़ाने की प्रक्रिया में तेजी आएगी। इसके बाद उम्मीद की जा रही है कि UP Board के दसवीं और बारहवीं के नतीजे जून के तीसरे सप्ताह या फिर चौथे सप्ताह में जारी हो सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों ने सही सुना, यानी कि जो आपका कॉपियों का मूल्यांकन है वो छियानवे फीसदी कंप्लीट हो चुका है और आपकी नंबर की फीडिंग भी स्टार्ट हो चुकी है। जैसे ही आपका मूल्यांकन कंप्लीट हो जाता है तो आपका जो नंबर फीडिंग प्रोसेस है वो काफ़ी ज़्यादा तेज़ हो जाएगा और जो आपका Result है UP Board का क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ का वो जून के तीसरे सप्ताह में घोषित कर दिया जाएगा। बहुत सी न्यूज़ के अकॉर्डिंग जो आपका Result है वो दूसरे हफ्ते यानी कि नौ जून दस जून के आसपास भी आ सकता है, मगर आज के न्यूज़पेपर में, हिंदुस्तान न्यूज़पेपर में ये बात क्लियर कर दी है, जो आपका Result है वो जून के तीसरे हफ्ते या फिर चौथे हफ्ते में Declare किया जाएगा।
यहाँ पर आप लोग ये भी पढ़ सकते हैं। आपको बता दें कि प्रदेश उप मुख्यमंत्री पहले ही कह चुके हैं कि जून के आखिर तक नतीजे जारी होंगे। सूत्रों के अनुसार परीक्षार्थियों को विभिन्न विषय में मिले नंबर अंक पत्र पर चढ़ाने के लिए कंप्यूटर फर्मों को तीन चरणों में भेजे जाते हैं। पहले चरण के अंक भेजे जा चुके हैं, जबकि दूसरे चरण के अंक एक दो दिन में भेजे जाएंगे। अलग अलग विषयों के अंक रोल नंबर के अनुसार चढ़ाए जाते हैं। तीसरे चरण में अंक भेजने के बाद मिलान का काम शुरू होता है। मूल्यांकन पूरा होने के एक महीने में परिणाम घोषित होता है। इस लिहाज से जून अंत तक रिजल्ट आने की पूरी संभावना है। इसलिए भी क्योंकि सचिव नीना श्रीवास्तव को मिला तीन महीने का सेवा विस्तार भी तीस जून को समाप्त हो रहा है। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों ने सही सुना, यानी कि जो आपका Result है वो जून के एंड तक 100 परसेंट आ जाएगा, क्योंकि जब कॉपियों का मूल्यांकन कंप्लीट हो जाता है उसके एक महीने बाद आपका Result भी Declare हो जाता है। यानी कि अगर मई के एंड तक, यानी कि एक दो दिन में मूल्यांकन पूरा हो जाता है तो आपका जो Result है वो जून के एंड तक आ जाएगा। मगर कुछ न्यूज़ के अकॉर्डिंग जो आपका Result है वो जून के सेकेंड वीक में भी आ सकता है, मगर इसके काफ़ी ज़्यादा कम चांसेस हैं। यानी कि आपका जो Result है सात जून से चौदह जून के बीच भी Declare हो सकता है, मगर इसके चांसेस काफ़ी ज़्यादा कम हैं, क्योंकि मूल्यांकन कंप्लीट होने के बाद एक महीने बाद आपका Result Declare होता है। जो मोस्टली चांसेस हैं वो जून के आखिरी वीक में है, यानी कि बीस जून के बाद आपका Result कभी भी Declare हो सकता है। सो फ्रेंड्स, सभी स्टूडेंट्स को बेस्ट ऑफ लक उनके Result के लिए। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लिए, क्योंकि यहाँ पे आपको UP Board से रिलेटेड लेटेस्ट न्यूज़ मिलती रहेगी। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में इतना ही, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दिएगा, चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा। Thank you friends, have a nice day.